पूर्व मुक्किमंत्री और जहारखंड मुक्तिमोर्चा यानि कि जेमेम के नेता हेमंत सोरेन को हाई कोट से फिलाहल राहत नहीं मिली है E.D. एक्षन के खिलाफ दाखिल याचिका पर सोमवार यानि कि 5 फरवरी को हाई कोट ने केंद्री जाच एजनसी E.D. से 9 फरवरी तक जवाब मांगा और सुनवाई की अगली तारीख 12 फरवरी तेंगी E.D. की गिरफतारी के खिलाफ एमंत सोरेन सुप्रीम कोट भी पहुँचे थे तब सुप्रीम कोट ने कहा कि आप पहले हाई कोट जाएं शीर्स अदालत ने कहा हम सीधे सुप्रीम कोट में दाखिल इस याचिका को नहीं सुन सकते हैं याचिका करता हाई कोट जाने को सोतंत्र हैं हमें बताया गया कि यही याचिका हाई कोट में दाखिल हुई है जो वहाँ लंबित है इसके बाद हाई कोट ने 5 फरवरी की तारीक सुनवाई के लिए तै की थी E.D. ने जमीन घोटाले से जुड़े मनी लॉंडिंग के मामले में हेमंत सोरेन को 31 जनवरी को लंबी पूस्ताच के बाद गिरफतार कर लिया था उन्हें एक फरवरी को कोट में पेश किया गया जहां अदालत ने उन्हें एक दिन की न्याईक हिरासत में भेज दिया और E.D. की रेमांड की मांग पर फैसला सुरक्षित रख लिया था अगले दिन दो फरवरी को कोट ने उन्हें पाँच दिनों की E.D. हिरासत में भेज दिया था आज E.D. उन्हें जारखंड बिधान सभा लेकर पहुँची जहां वो फ्लोर टेस्ट में शामिल हुए बता दे कि हेमंद सोरेन 31 जनवरी को E.D. की हिरासत में ही राजभवन पहुचे थे और सीम पत से इस्तीफा दे दिया था इसके बाद चमपई सोरेन को विधायक दल का नेता चुना गया उन्होंने दो फरवरी को मुख्यमंत्रिपत की शपत ली आज उनके विधायकों ने फ्लोर टेस्ट का सामना किया जेमेम कॉंग्रेस गटबंदन का कहना है कि वो आसानी से बहुमत साबित कर सकते हैं गौर तलब है कि हेमन सोरेन ने गिरफतारी के खिलाफ पहले ही जारखंड हाई कोट का दर्वाजा खटखटाया था बाद में उन्होंने सुप्रीम कोट में याचिका दायर की थी जहां से उन्हें जटका लगा था सर्वोज चन्यायलाय ने उन्हें हाई कोट जाने को कहा था इसके बाद अब जारखंड हाई कोट ने मामले में E D से जवाब मांगा है इससे पहले सुप्रीम कोट ने धन शोधन मामले में जारखन के पूर्व मुख्य मंत्री हेमंत सोरेन की याचिका पर हस्तक्षिप करने से इनकार कर दिया हेमंत सोरेन ने प्रवर्तन निदेशाले की ओर से की गई उनकी गिरफतारी को चुनोती दी थी जस्टिस संजीव खन्ना न्यायमूर्ती एमेम सुंदरेश और न्यायमूर्ती बेला एमत्रवेदी की पीठ ने शुकरवार को सोरेन की ओर से पेश वरिश अधिवक्ताओं कपिल सिब्बल और अभिशेक सिंगवी से हाइकोर्ट जाने को कहा था इससे पहले एडी ने बुद्वार को मनी लॉंडरिंग मामले में साथ घंटे की पूछ ताच के बाद जहारखंड के सीम हेमन्त सोरेन को गिरफतार कर लिया था इससे पहले सोरेन को एडी की हिरासत में राजिपाल से मिलकर सीमपत से इस्तीफा देना पड़ा था और अब हाई कोर्ट ने भी अभी फिलहाल कोई राहत हेमन्त सोरेन को नहीं दी है कोर्ट ने सोरेन की गिरफतारी को लेकर एडी से जवाब जरूर मांगा है अब देखना ये है कि 12 फरवरी को हाई कोर्ट में सुनवाई होगी तो हैमन्त सोरेन को कोई राहत मिलती है या फिर नहीं अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें